किसी भी कर्व का diameter फाइंड आउट करना हो तो क्या करेंगे, पैरेलल कॉर्ड्स ड्रॉ करेंगे। इस diameter की इक्वेशन को इस तरह से मान लिया तो यहाँ से m1 की वैल्यू कितनी आ जाएगी। अब इसके पैरेलल ड्रॉ करेंगे और उसका मिड पॉइंट लेंगे तो ये हमें जो स्टार्टिंग में कॉर्ड ली थी उसके पैरेलल मिल जाएगी। अब diameter को कॉर्ड मानते हुए फिर उसके पैरेलल कॉर्ड ड्रॉ करें, tan theta tan phi minus one के बराबर आ गया। Diameter क्या होता है? सर्कल्स में तो हम अलग से पढ़ते नहीं है diameter को, है ना, क्योंकि सर्कल में जो diameter होता है वो सेंटर से पास करने वाली कॉर्ड होती है, अपने को पता है। पैराबोला में हमने पढ़ा था diameter, तो उसकी डेफिनेशन क्या पढ़ी थी? बिल्कुल ठीक है, मतलब हमें किसी भी कर्व का diameter फाइंड आउट करना हो तो क्या करेंगे, पैरेलल कॉर्ड्स ड्रॉ करेंगे, है ना। तो हमें यहाँ पे x square upon a square plus y square upon b square equal to one, इस कर्व के लिए मतलब Ellipse के लिए diameter फाइंड आउट करना है कि क्या होगा और उसकी इक्वेशन क्या होगी। तो ये Ellipse बना दिया हमने। अब क्या करेंगे, पैरेलल कॉर्ड्स ड्रॉ कर दो आप, ठीक है। पैरेलल कॉर्ड्स ड्रॉ कर दी हमने, तो इनकी कोई ना कोई तो हमें स्लोप लेनी पड़ेगी ना। तो मतलब m स्लोप की एक कॉर्ड ड्रॉ की और उसके सारी पैरेलल कॉर्ड्स ड्रॉ कर दी, तो जितनी भी यहाँ पे लाइंस दिख रही है उनकी स्लोप कितनी हो जाएगी, m हो जाएगी। तो पैरेलल कॉर्ड्स के मिड पॉइंट, जैसे इसका मिड पॉइंट ये हो गया, इसका मिड पॉइंट ये, सबके मिड पॉइंट्स की बात कर रहे हैं। कॉर्ड्स है ना, ये बाहर नहीं जाएगा, तो यहाँ पे बाहर जा रहा है, ये कॉर्ड्स है ना, ये सीकेंट हो जाएगी, बाहर जाएगी तब तो। तो यहाँ पे कॉर्ड्स की बात कर रहा है तो इसको यहाँ तक रख देते हैं, और इस कॉर्ड की स्लोप हमने ले ली m। तो पैरेलल कॉर्ड्स के मिड पॉइंट्स को ज्वाइन कर दें हम, तो हमें क्या मिलेगा, इसका diameter मिलेगा। ये जो लाइन है ये मिल जाएगी diameter, ठीक है। पैरेलल कॉर्ड्स के मिड पॉइंट का लोकस, ये क्या होता है, diameter होता है किसी भी कर्व के लिए। तो लिख सकते हैं locus of mid points of parallel chords, parallel chords के मिड पॉइंट्स का लोकस। इनफाइनाइट कॉर्ड्स होगी, इनफाइनाइट पॉइंट मिलेंगे तो एक लाइन बन जाएगी, और ये लाइन क्या हो जाएगा इसके लिए, कॉर्ड हो जाएगा, diameter हो जाएगा, सॉरी। यहाँ से यहाँ तक की लाइन क्या होगी, diameter होगी। यहाँ पे हमने क्या फिक्स लिया, जो लाइन है उसकी स्लोप ली, और लोकस किसका होगा, कॉर्ड के मिड पॉइंट का। तो कॉर्ड के मिड पॉइंट, इस पॉइंट को मैं h कॉमा के लेट कर लूं तो ये एक कॉर्ड है हमारे पास जिसका नाम भी हम रख सकते हैं ए बी कॉर्ड, जिसका मिड पॉइंट P है, और वो हमने h कॉमा के ले लिया। तो ये एक तरह से क्या सिचुएशन बन गई हमारे पास, chord whose mid point is given, ऐसी सिचुएशन बन गई। तो हम लिख भी सकते हैं इसको equation of chord, equation of chord, equation of chord whose mid point is given, जो क्या है, mid point h comma k is given. क्या होगी इक्वेशन इसकी, t equal to S one, t लिखें तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, x h upon a square plus y k upon b square. ये तो हो गया t इक्वल टू, जो माइनस वन है वो उधर भी आएगा इसलिए मैंने लिखा नहीं है। t equal to S one में आ जाएगा h square by a square plus k square by b square. ये क्या एक लाइन है, इस लाइन की स्लोप कितनी मानी है हमने, m, मतलब जितने भी कोर्ड्स होगी उन सब की स्लोप क्या होगी, m होगी। तो इस लाइन को मैं y equal to m x plus c form में लिखूं तो ये हो जाएगा y इक्वल टू माइनस का h by a square into b square by k into x plus h square upon a square plus k square upon b square, और इसके मल्टीप्लाई में आ जाएगा बी स्क्वायर बाई के। ये इस लाइन को मैंने y equal to m x plus c की फॉर्म में लिख दिया, और इस लाइन की ये जो स्लोप दिख रही है x का कोफिशिएंट, ये इसकी क्या हो जाएगी, स्लोप m हो जाएगी। मतलब यहाँ पे फिक्स्ड क्या रह रहा है, स्लोप, जो हर कोड की स्लोप है m रहेगी, ये चीज यहाँ पे फिक्स रहेगी। तो यहाँ पे ये जो लाइन आई थी इसकी स्लोप m के बराबर रख दी, तो यहाँ से m की वैल्यू अपने को क्या मिलेगी, minus h upon a square into b square by k. ठीक, इसको मैं आगे सोल्व करूँ तो k और h की जगह x और y रिप्लेस कर दे तो ये हो गया y इक्वल टू माइनस का b square by a square m into x. ये क्या आ गई, x और y में एक इक्वेशन आ गई, h और k को x और y में रिप्लेस कर दिया तो ये आ गई हमें हमारे पास इक्वेशन ऑफ diameter, जिसकी स्लोप कितनी हो, m हो। ए स्क्वायर बी स्क्वायर हम Elipse से निकाल लेंगे, तो ए स्क्वायर बी स्क्वायर तो मिल गया हमें यहाँ से, और उसकी स्लोप दे रखी होगी तो हमें diameter की इक्वेशन निकल जाएगी। स्लोप को बदलते जाएंगे तो diameter बदलता जाएगा, स्लोप को बदलते जाएंगे तो हमें diameter भी बदल बदल के मिलता जाएगा। सेंटर से भी पास करेगा, diameter सेंटर से पास करेगा, ये कंफर्म हो गया ना।
ठीक, ये हो गया diameter. इसमें एक और चीज यूज होती है, इसका Conjugate Diameter, diameter और होता है इसका Conjugate Diameter, Conjugate Diameter. अब ये क्या है, Conjugate Diameter. तो हमने क्या किया था यहाँ पे, पैरेलल कोर्ड्स ड्रॉ की, उनका मिड पॉइंट से हमें क्या मिला, diameter मिला। ठीक है, अब इस diameter के पैरेलल कॉर्ड ड्रॉ करें हम और उनके मिड पॉइंट का लोकस निकालें तो वहां से जो लाइन मिलेगी वो होगा Conjugate Diameter. समझ में आई बात? पहले हमने पैरेलल कॉर्ड्स ली, उनका मिड पॉइंट को ज्वाइन कर दिया तो ये मिल गया हमारे पास diameter. तो समझना इस बात को, पहले हमने एम स्लोप की ये लाइंस ड्रॉ की थी इस तरह से पैरेलल कॉर्ड्स, ठीक, इनके मिड पॉइंट को ज्वाइन किया तो हमें मिल गया एक diameter इस तरह से, ये diameter मिल गया। अब हमें क्या करना है, इसके पैरेलल लाइंस ड्रॉ करनी है। किसके, जो diameter आया उसके पैरेलल लाइंस ड्रॉ करेंगे तो ये पैरेलल लाइन इस तरह से हो जाएगी। इन पैरेलल लाइंस के मिड पॉइंट, ये जो पैरेलल कॉर्ड्स है ये भी सारी पैरेलल कॉर्ड होगी, बट ये पैरेलल कॉर्ड किसके हैं, diameter के पैरेलल कॉर्ड है ये ना, ये है diameter के सारी पैरेलल। इनके मिड पॉइंट्स को ले हम, तो इनके मिड पॉइंट्स को ले तो यहाँ कहीं आ जाएगा इनका मिड पॉइंट ऐसे कुछ, है ना। तो ये जो है, ये जो diameter आएगा ये कौन सा होगा, Conjugate Diameter होगा। ये diameter क्या होगा, Conjugate Diameter होगा। समझ में आई क्या बात? Diameter के पैरेलल कॉर्ड्स ड्रॉ करें, उनके मिड पॉइंट का लोकस जो आएगा वो Conjugate Diameter होगा, है ना। तो Conjugate Diameter में क्या लिख सकते हैं, locus of mid point, mid point, locus of mid point of chords which are, which are parallel to diameter. ठीक बात है, diameter के पैरेलल कॉर्ड्स ड्रॉ की, उनके मिड पॉइंट का लोकस क्या मिल जाएगा, Conjugate Diameter मिल जाएगा। ठीक, अब देखो छोटी सी चीज लेट कर लेते हैं, let y equal to m one x, diameter हो या Conjugate Diameter हो, वो कहाँ से पास करेंगे, सेंटर से पास करेंगे उसके Ellipse के। तो y equal to m one x and y equal to m two x are conjugate diameter, conjugate diameter, diameters. बात समझ रहे हो? जैसे कि जो प्रोसेस हमने मान लो diameter के लिए की, पहले diameter निकालने के लिए की, फिर से वो diameter के साथ अप्लाई करें तो क्या बन जाता है, Conjugate Diameter. तो इसका मतलब ये जो लाइन है और ये लाइन एक दूसरे के क्या हो गए, Conjugate Diameter हो गए। जैसे हम पहले मान लो एक लाइन ऐसे ड्रॉ करते, सारी पैरेलल कोड इसके ड्रॉ करते और उनके मिड पॉइंट का लोकस लेते और फिर उसके पैरेलल कोड ड्रॉ करते, तो मिड पॉइंट से एक से दूसरा मिल जाता है अपने को, है ना। पहले हमने इसके साथ प्रोसीजर फॉलो किया तो ये जो लाइन है वो इसके पैरेलल आएगी कि नहीं आएगी वो देख लेते हैं अभी। Y equal to m one x और y equal to m two x दो हमने लाइन ले ली जो एक दूसरे की क्या है, Conjugate Diameter है। दोनों की दोनों लाइंस होगी और पास करेगी कहाँ से, सेंटर से पास करेगी, ठीक। अब देखो एक इसको मैं नॉर्मल diameter ले लूं तो इसको मैं किससे कंपेयर कर सकता हूं, y equal to m one x को हम कंपेयर किससे कर सकते हैं, हमने diameter की इक्वेशन क्या निकाली थी, equation of diameter y equal to minus b square by a square m into x, ठीक है, ठीक। अब यहां से इसकी स्लोप क्या हो जाएगी, ये स्लोप आ जाएगी, ठीक। तो इसकी स्लोप को कंपेयर कर दें, ये दोनों लाइन क्या है, एक ही है। मैंने इस diameter की इक्वेशन को इस तरह से मान लिया तो यहाँ से m1 की वैल्यू कितनी आ जाएगी, माइनस का b square upon a square m into x, sorry x नहीं आएगा ना, ये आ जाएगा ना, ये वैल्यू आ गई। अब यहाँ पे क्या रख सकते हैं, क्या m की जगह हम m2 रख सकते हैं क्या, क्योंकि इसका ये क्या है, Conjugate Diameter है। तो y equal to m one x line के लिए, y equal to m one x line के लिए हमने Conjugate Diameter लिखा, तो इसका मतलब ये जो लाइन थी ये एक तरह से diameter का काम कर रही है ये, है ना। इसको हमने क्या माना, एक diameter, इसको दूसरा diameter. ये पहला diameter है जो ये आ गया, तो इसी के ही पैरेलल कोर्ड्स होगी कि नहीं होगी दूसरी वाली, होगी कि नहीं होगी, है ना, समझ में आ रही है बात। तो इस लाइन की इक्वेशन हमने y equal to m one x रखी हुई है, तो हमें कौन सा diameter मिला बताओ, इसकी इक्वेशन मिलेगी फिर उसके बाद स्लोप से। इस diameter के लिए ये क्या हो गया, Conjugate Diameter हो गया। तो हमने इन दोनों को क्या बोला है, एक दूसरे के कॉन्जुगेट बोला है। तो इसको हम कंपेयर किससे कर रहे हैं, जो हमने इक्वेशन निकाली है y equal to minus b square upon a square m into x से, ठीक है। यहां से हम स्लोप निकाल सकते हैं, ठीक है। तो पहले तो ये सिचुएशन आ गई हमारे पास। अब यहाँ पे जो m है वो किसकी स्लोप थी, कोर्ड्स की, थी कि नहीं थी। अब ये जो मान लो जैसे पहले हमने ये पैरेलल कोड ली, इनके मिड पॉइंट से ये diameter बना, इसके जब पैरेलल लेंगे हम कोड्स और उनका मिड पॉइंट निकालेंगे तो ये जो लाइन है जो हमने स्टार्टिंग में जो कोड ड्रॉ की थी ना उसी के पैरेलल आएगी। जो हमने यहाँ पे तो चलो इस तरह से ड्रॉ की, यदि मैं, मैं उसको एग्जैक्ट मिड पॉइंट लेके ड्रॉ करूँ तो ये जो लाइन है और ये लाइन है दोनों क्या होगी, पैरेलल होगी ना, क्योंकि हम उसी प्रोसेस को बार बार फॉलो कर रहे हैं। पहले हमने पैरेलल कोड ली, उसके मिड पॉइंट को ज्वाइन किया तो ये कोड मिल गई। अब इसके पैरेलल ड्रॉ करेंगे और उसका मिड पॉइंट लेंगे तो ये हमें जो स्टार्टिंग में कोड ली थी उसके पैरेलल मिल जाएगी। तो इसका मतलब क्या हुआ, ये जो पिंक कलर वाला है इस को, इस diameter की स्लोप कितनी हो जाएगी, m हो जाएगी, हो जाएगी ना। ये दो, दो, दोनों लाइन है ये पैरेलल आएगी। यहाँ पे थोड़ा सा इधर बना दिया मैंने, तो इसका मतलब इस m की जगह मैं क्या पुट कर सकता हूँ, m2 पुट कर सकते हैं, क्योंकि एक दूसरे के कॉन्जुगेट है। तो एक को लेके दूसरा बना सकते हैं, दूसरे को लेके वापस से अपने को पहली सिचुएशन मिल जाएगी। तो इस m की जगह क्या रख सकते हैं अपन, m2 रख सकते हैं। समझ में आ गई ना। ये जो स्लोप m है, m क्या है, स्लोप ऑफ कॉर्ड, और जो Conjugate Diameter है वो उसी कॉर्ड के पैरेलल मिलेगा अपने को। तो m की जगह रिप्लेस कर दिया m2, तो आ जाएगा माइनस का b square upon a square into m two. यहां से क्या रिजल्ट मिला अपने को, m one into m two is equal to minus का b square upon a square. ठीक, ये जो है यहाँ पे इसको थोड़ा सा मैं प्रॉपरली भी ड्रॉ कर देता हूँ, ये तो गायब हो जाएगा। ठीक है, तो ये जो यहाँ पे जो कोड आएगी ना वो इस तरह से आएगी जो इसी के पैरेलल हो ना, इस लाइन के ही पैरेलल कोड अपने को मिलेगी यहाँ पे।
ये जो स्टार्टिंग में लाइन करी थी इसी के पैरेलल मिलेगी। तो स्टार्टिंग में जो सबसे पहले हमने पैरेलल कॉर्ड ली थी उसकी स्लोप और Conjugate Diameter की स्लोप वापस क्या मिल जाएगी, बराबर मिल जाएगी। तो हमारे पास मान लो ऐसे बोला जाए कि ये दो लाइन आपस में एक दूसरे के Conjugate Diameter है, तो इसका मतलब वहां से क्या रिजल्ट निकाल सकते हैं, M one M two is equal to minus B square upon A square. अब देखो इसी रिजल्ट को हम वेरीफाई कर सकते हैं किसके साथ, सर्कल के साथ। सर्कल में, सर्कल में यदि हम ए की जगह बी की जगह ए रख दे तो एम वन एम टू कितना आ गया, minus one. M one M two मतलब परपेंडिकुलर। तो सर्कल में जो Conjugate Diameter होंगे वो क्या होंगे, 90 डिग्री पे होंगे, बट Ellipse में 90 डिग्री पे नहीं होंगे। इस कंडीशन को सेटिस्फाई करेंगे वो, है ना। सर्कल में आप इस चीज़ को पूरा अच्छी तरह से इसको आप समझ सकते हैं। यहाँ पे एक सर्कल ले लिया हमने। अब इसमें देखो आप क्या करोगे, पहले मान लो इस तरह से पैरेलल लाइन ड्रॉ करोगे तो इनके मिड पॉइंट का लोकस कौन सा आएगा, ये वाला diameter. अब इसके पैरेलल लाइन ड्रॉ करोगे तो कौन सा आएगा, ये जो सेंटर से पास कर रहा है, और ये आपस में क्या होंगे, परपेंडिकुलर होंगे। समझ गए। तो Conjugate Diameter और नॉर्मल diameter, diameter कैसे बना, सबसे पहले पैरेलल कॉर्ड्स के मिड पॉइंट का लोकस Diameter मिल गया। अब diameter को कॉर्ड मानते हुए फिर उसके पैरेलल कॉर्ड ड्रॉ करें तो उनके मिड पॉइंट का जो लोकस आएगा वो होगा उसका Conjugate Diameter. और जो हमने स्टार्टिंग में कॉर्ड ली थी जिसकी स्लोप m ली थी, उसकी स्लोप और Conjugate Diameter की स्लोप सेम मिलेगी। ठीक है, तो यहाँ पे हमने जो सिचुएशन क्रिएट की उसमें हमने खुद से मान लिया कि ये दो आपस में क्या है, Conjugate Diameter है। तो m1 और m2 में क्या रिलेशन आएगा वो हमने यहाँ पे फाइंड आउट कर लिया। ठीक है, इसमें जो m1 की वैल्यू है वो हमने निकाली थी, diameter की इक्वेशन क्या आती है, और यहाँ पे जो m use किया वो स्लोप हो जाएगी Conjugate Diameter की, तो वो हमने वहां से रख दी m2 की स्लोप। क्लियर है पिक्चर? तो diameter और Conjugate Diameter समझ गए अच्छे से। और दोनों की इक्वेशन दे रखी हो तो important result m one into M two minus B square by A square के बराबर आता है। ठीक है, चलो देखो इधर हमें बोला है कि सेमी diameter और सेमी Conjugate Diameter है ना, तो एक हमने ले लिया ये पूरा एक diameter इस तरह से होगा, तो ये ले लिया एंगल थीटा पे पॉइंट पी।
तो थीटा एंगल है, वैसे तो यहाँ यहाँ नहीं होगा थीटा एंगल, यहाँ लिखना गलत हो जाता है ना, क्योंकि जो एंगल होता है वो इसके करस्पॉन्डिंग एंगल का ऑक्सिलरी सर्कल पे। तो पॉइंट पी ले लिया, इसके कोऑर्डिनेट क्या, क्या ले सकते हैं, A cos theta comma B sine theta. ये हमने Elipse के ऊपर एक पॉइंट ले लिया जो diameter के एक एंड पॉइंट के कोऑर्डिनेट है, और इसका Conjugate Diameter वो ले लिया कि फाई एंगल के साथ है। ठीक, ये थीटा एंगल पे और ये फाई सेंट्रिक एंगल पे है, तो इसके कोऑर्डिनेट हो जाएंगे A cos phi comma B sine phi. और हमें ये तो पता है कि दोनों के दोनों diameter कहाँ से पास करते हैं, सेंटर से। तो इसका मतलब इस पॉइंट की स्लोप, ओपी की स्लोप एंड OQ की स्लोप हम निकाल लें तो हमारा काम बन जाएगा। ओपी की स्लोप कितनी होगी, B by A tan theta, Y two minus Y one upon X two minus X one. इसकी स्लोप क्या हो जाएगी, B by A tan phi होगी। और इन दोनों की स्लोप का प्रोडक्ट कितना होता है, minus B square by A square. तो मल्टीप्लाई कर दो, B square by A square tan theta tan phi किसके बराबर हो गया, माइनस बी स्क्वायर बाई, ठीक है यहाँ तक। तो यहाँ से क्या आ गया, tan theta equal to minus का कोट फाई। ठीक, टेन थीटा इक्वल टू क्या लिख सकता हूं मैं, कोट, इसको लिख सकता हूं मैं tan pi by two plus phi. Minus का कोट फाई कब आएगा, जब tan pi by two plus theta रखेंगे, सेकंड क्वाड्रेंट में नेगेटिव हो जाएगा। तो थीटा किसके बराबर हो गया, तो थीटा माइनस पाई, ये कितना आ गया, पाई बाई टू। दोनों के एसेंट्रिक एंगल डिफर बाई कितना हो जाएगा, पाई बाई टू हो जाएगा। तो ये ऐसे रिजल्ट भी अपने को ध्यान रखना है, पूछा जा सकता है। सबको समझ में आ गया। बट यहाँ पे हमें ज़रूरत किसकी पड़ी, इन दोनों की स्लोप का जो प्रोडक्ट आता है minus B square upon A square, वो अपने को यहाँ पे पता होना चाहिए। ठीक है।
तो अभी हमने पहला सवाल पढ़ा था कि यदि एक diameter हो, एक उसका Conjugate diameter हो, तो इस पॉइंट को यदि मैं a cos theta comma b sine theta लूं तो इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट क्या ले सकता हूं, a cos pi by two plus theta और pi by two plus theta लिख सकते हैं बी साइन। तो a cos pi by two plus theta comma b sine pi by two plus theta, बिल्कुल लिख सकते हैं ना ऐसे, पाई बाई टू से डिफर करता है। अब इसको सिंप्लीफाई करें तो क्या हो जाएगा, Q पॉइंट के कोऑर्डिनेट, P पॉइंट के कोऑर्डिनेट हमारे पास है a cos theta b sine theta. Q point के कोऑर्डिनेट क्या हो जाएंगे, माइनस का a cos theta a sine theta होगा ना, माइनस का a sine theta comma b cos theta. और अब सेमी diameter और सेमी Conjugate diameter, तो ओरिजिन से डिस्टेंस निकाल दो। सम ऑफ ओपी कितना आएगा, OP a square plus b square, और ओ क्यू कितना आएगा, a square sine square theta plus b square cos square theta. तो सम नहीं होगा, सम ऑफ स्क्वायर्स होगा सवाल ना। इस सवाल का answer a square plus b square नहीं होगा, sum of squares of length of the semi squares होगा ना, ओपी और ओक्यू का स्क्वायर करेंगे, OP square plus OQ square. गलत था आंसर ना, इसका आंसर तो ये आ जाएगा, यहाँ में होगा ही नहीं कोई भी। इनके स्क्वायर का सम करेंगे तो आ जाएगा, देखो स्क्वायर रूट हट जाएगा, a square cos square plus a square sine square, a square plus b square. तो मतलब दो diameter हो जो एक दूसरे के कॉन्जुगेट हो, तो इसका पूरा नाम ऐसे हर बार नहीं लिखा होता diameter और Conjugate diameter. आपको बोल दिया कि length of semi conjugate diameters, तो Conjugate डायमीटर्स बोल दिया तो मतलब दो diameter जो एक दूसरे के क्या है, कॉन्जुगेट है। Conjugate डायमीटर्स भी लिखा आए तो उसका मतलब आप समझ जाओगे कि दो diameter की बात कर रहे हैं जो एक दूसरे के कॉन्जुगेट हैं। ना तो इस सवाल को थोड़ा बदल के भी लिखा जा सकता है, जैसे मैंने पूरा लिख दिया यहाँ पे ना, सेमी diameter और सेमी Conjugate diameter. आपसे ऐसे भी पूछ सकते हैं कि sum of the sum of squares of the length of semi conjugate diameters, तो सेमी कॉन्जुगेट डायमीटर्स का मतलब दो diameter जो एक दूसरे के कॉन्जुगेट है, और पता है एक से दूसरा मिलेगा, दूसरे से पहला मिल जाता है। तो यहाँ पे पहला पॉइंट काम में आया। तो ये दोनों एक, एक तरह से दोनों इंपॉर्टेंट रिजल्ट भी है, जो ये सवाल मैंने आपको करवा दिए, क्योंकि रिजल्ट भी लिखते तो अपने को सॉल्व तो करना होता। तो ये दोनों रिजल्ट है कि diameter और Conjugate Diameter के eccentric angle pi by two angle से डिफर करते हैं और उनके लेंथ का square A square plus B square के बराबर होता है और हमेशा कांस्टेंट होता है। ये दोनों इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे किस पे, diameter और उसके Conjugate Diameter पे। क्लियर, समझ गए अच्छे से? ठीक है। अब आती है Second Definition of Ellipse. पहली डेफिनेशन पढ़ी, एक मैकेनिकल डेफिनेशन पढ़ी थी, अब ये सेकंड डेफिनेशन जैसे हमने पैराबोला के लिए पढ़ी थी, क्योंकि हमें पता है स्टैंडर्ड, इसकी जो स्टैंडर्ड इक्वेशन क्या होती है, x square upon a square plus y square upon equal to one, ये है। अब इसका डायग्राम मैं बनाऊं तो इस तरह से डायग्राम बनेगा, बन गया डायग्राम। इस पे कोई भी point P x comma y ले लूं मैं यहाँ पे, इस पॉइंट के coordinate P x comma y इस Ellipse के ऊपर लाई करेगा, बिल्कुल करेगा। अब मैं बात करूं कि इस पॉइंट P की इसके मेजर एक्सिस से डिस्टेंस कितनी है बताओ, y। इस पॉइंट की एक्स एक्सिस से डिस्टेंस कितनी है, y। इस पॉइंट P की y axis से डिस्टेंस कितनी है, और यही यहाँ पे लिखी हुई है। तो पैराबोला की हमने सेकंड डेफिनेशन पढ़ी थी corresponding to two perpendicular lines, उसमें लाइन होती थी एक तो एक्सिस ऑफ पैराबोला, दूसरा टेंजेंट एट वर्टेक्स। तो उन दो लाइंस, दो परपेंडिकुलर लाइन दे रखी हो और लेटस रेक्टम की लेंथ दे रखी हो, तो हम पैराबोला की सेकंड डेफिनेशन लिख सकते थे। यहाँ पे भी ये है किसके करस्पॉन्डिंग, दो परपेंडिकुलर लाइन के ही करस्पॉन्डिंग है, बट ये दो परपेंडिकुलर लाइन कौन सी है, मेजर और माइनर एक्सिस। इसके अलावा हमें ए और बी, मतलब लेंथ ऑफ माइनर एक्सिस या मेजर एक्सिस बोल दो, या सेमी माइनर एक्सिस और सेमी मेजर एक्सिस भी हमें साथ में दी होनी चाहिए। तो इसका मतलब इसको यदि मैं लिखना चाहूँ तो ऐसे लिख सकता हूँ, जो स्मॉल एक्स है वो क्या है, distance, distance of point P from किससे, वाई एक्सिस, जिसको हम क्या बोलेंगे, माइनर एक्सिस का square divided by length of A क्या है, सेमी मेजर एक्सिस का स्क्वायर।
plus distance of distance of point P from minor ले लिया, क्या हो जाएगा, मेजर एक्सिस का square divided by length of semi minor axis का स्क्वायर इज इक्वल टू वन। ठीक है, तो हमें इक्वेशन ऑफ Ellipse लिखनी हो corresponding to two perpendicular line, तो वो दो परपेंडिकुलर लाइन क्या होनी चाहिए, मेजर और माइनर एक्सिस की इक्वेशन। तो जैसे छोटा सा एग्जांपल लिखे, equation of major and minor axis are x plus y plus one equal to zero and x minus one plus two equal to zero. ये दोनों परपेंडिकुलर लाइंस हैं, दो परपेंडिकुलर लाइन ही होनी चाहिए। And length of major axis and minor axis are लिख दिया four and three respectively. Then equation of ellipse क्या बनेगी, ये इस तरह का सवाल हमें दिया होगा। तो लिख सकते हैं तुरंत इससे क्या हो जाएगा इसका आंसर, डायरेक्ट लिख सकते हैं answer x plus y plus one upon root two, x comma y की इस लाइन से डिस्टेंस, ये कहाँ आएगा, इधर आएगा कि उधर आएगा, उधर आएगा। तो ये पहले लिखे तो इसके डिवाइड में क्या आ जाएगा, मेजर लिखा तो लेंथ माइनर की आएगी, तो कितनी हो जाएगी नाइन या nine by four, nine by four आएगी। तो यहाँ छोटी छोटी गलतियां हो जाती है, है ना। सेमी मेजर और सेमी माइनर एक्सिस की लेंथ का स्क्वायर करना है अपने को, तो वो थ्री दे रखा है तो थ्री का हाफ थ्री बाई टू का स्क्वायर कर दिया, plus x minus y plus two upon root two का स्क्वायर अपॉन फोर टू, टू का स्क्वायर फोर हो गया, इज इक्वल टू वन। ये हमारा आंसर हो गया। इसको सिंप्लीफाई करना हो तो कर लो, बट आंसर इस तरह से लिख सकते हैं। सेम उसी तरह से है जिस तरह से हमने पैराबोला के लिए पढ़ा। वहाँ पे जो दो परपेंडिकुलर लाइन थी वो अलग थी, यहाँ पे दो परपेंडिकुलर लाइन अलग होगी। ये जो सेकंड डेफिनेशन हम पढ़ते हैं वो corresponding to two perpendicular lines होती है, गिवन हो उसके करस्पॉन्डिंग पढ़ते हैं अपन।